Hello fan, welcome back और आपके लिए बीडियो लेकर रहा है एलेक्टिक स्कूटर के बारे में और उस एलेक्टिक स्कूटर के कमपनी का नाम है Ampere तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ampere के सभी स्कूटर के प्राइस फीचर और उसके परफॉर्मेंस के बारे में तो Ampere Scooters के बारे में डीटिल में जानकारी के लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा तो आए श्टार्ट करते हैं ये वीडियो लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप तक इस चैनल को सस्क्राइब ने किया तो प्लीज सस्क्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को क्लिक कर लिजेगा थाकि कोई भी अपडेट आपसे मिसना हो सबसे पहले नमबर बात करते हैं MPR GL की तो ये MPR की सबसे महंगी और हाइ स्पीड वाली स्कूटर है ये आपको फोर कलर आपसन में मिल जाएगा जिसमें चेरी रेट, पर्ल वाइट, ओसियन ब्लू और ब्लैक सामिल है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में 1200 वाट का मोटर और 60 बोल्ट का एडवांस लिथियम आयन बैटरी दी गई है जिसे चार्ज होने में 5-6 सावस का टाइम लगता है और ये स्कूटर एक बर चार्ज होने पर 70-75 किलो मिटर पर चार्ज का माइलेज भी देता है ये स्कूटर 0-50 kmps तक की रफ्थार पकड़ने में मात 6 सेकेंड का वक्त लेता है और इस स्कूटर की टॉप स्पीड 50-55 kmps तक है टायर और बेस की बात करें तो इसके फ्रंट और रियर में 10 इंच के टूबलेश टायर लगा हुआ है जिसके फ्रंट और रियर में 130 ओम का ड प्रोलिंग विट EBS यानि के लेक्रोनिक ब्रेकिंग सिस्टम भी दिया गया है इसके अलावा एंपीर की तरफ से HBS यानि की हार्मोनिक ब्रेकिंग सिस्टम भी दिया गया है HBS और CBS दोनों ही सेम वर्क करते हैं अब बात कर लेते हैं इसके कुछ डिमेंसन की तो इसके लें तो 1720 अम है और प्राइज 76,000 रुपीज तक हो सकती है अगर आप इस स्कूटर की एक्जाट और प्राइज जाना चाहते हैं तो आपको आपके नजदी की एक शुरूम पर पता करना पड़ेगा सेकेंड नमर बात करते हैं Ampere V48 की तो ये स्कूटर आपको थ्री कलर आप्शन ब्लैक, रेट और ग्रे में मिल जाएगा इसमें 250 वाट का BLDC मोटर और 48 वोल्ट की एडवांस लिथियम आयन बैटरी और लीड एसीड बैटरी जो की आप्शन में दिया गया है इसकी लिथियम आयन बैटरी चारज ओने में 5-6 आवस का टाइम लेती है, वह इसकी लीड एसीड बैटरी चारज ओने में 8-10 आवस की टाइम लेती है बात करते हैं इसके मालेश की तो इसकी लीठियम आइन बैटरी 60-65 km पर चार्ज का मालेश देती है वह इसकी लीड एसी बैटरी 45-50 km पर चार्ज का मालेश देती है इस स्कूटर की टॉपस्पी 25 केमपेस लागा है टायर उपडेस की बात करें तो इसके front और रियर में 16 इंच का टायर लगा हुआ है जिसके front और रियर में drum brake दिया गया है इसके कुछ features की बात कर लें तो इसमें आपको digital meter मिलता है front में telescopic और रियर में coil spring suspension दिया गया है front में glove box दिया गया है, bottle holder भी दिया गया है width 640 mm, height 1200 mm, wheel waist 1275 mm, इसका curve weight lithium mind battery के साथ 66 kg है वहीं lead acid battery के साथ 84 kg है, इस scooter की payload capacity 100 kg है बात कर लेते हैं इसके price की, तो MPR V48 का दिल्ली एक्सिरूम price 28,900 रुपीज से लेका है 37,488 रुपीज तक है third number बात करता है MPR Rio की तो यह scooter आपको 5 color option, red, white, green, yellow और black में मिल जाएगा यह आपको 2 battery option, lithium ion और lead acid battery में मिल जाएगा तो आप अपने according battery चूज कर सकते हैं इसमें 250 watt का BLDC motor, 48 volt की advanced lithium ion battery और 48 volt की lead acid battery option में दिया गया है इसकी battery charge ओने में 5-6 hours का time लेती है वह इसकी lead acid battery charge ओने में 8-10 hours की time लेती है बात करता है इसके mileage की तो इसकी lithium ion battery 60-65 km पर charge का mileage देती है वह इसकी lead acid battery 45-50 km पर charge का mileage देती है और इस स्कूटर की top speed 25 के MPR तक है tire ओपे इसकी बात करता है तो इसके front और rear में 10-inch का tubeless tire मिलता है जिसके front और rear में drum brake दिया गया है बात कर लेते हैं इसके कुछ features की तो इसमें आपको digital meter मिलता है इसके front में telescopic और rear में coil spin suspension दिया गया है इसके front में glove box मिलता है bottle holder भी मिलता है luggage hook दिया गया है इसके lithium ion battery पर 2 years की warranty और इसके lead acid battery पर 1 years की warranty दी जाती है बात कर लेते हैं इसके कुछ dimensions की तो इसके length 1730 mm है width 660 mm है height 1200 mm है wheelbase 1334 mm है इस scooter का curve लिथियम ion battery के साथ 70 kg है वहीं lead acid battery के साथ 88 kg है इस scooter की payload capacity 140 kg है बात कर लेते हैं इसके price की तो ampere video की दिल्ली एक सिरूम प्राइस 37,000 रूपीज से लेकर 45,496 रूपीज तक है अगर इस scooter आप lead acid battery के साथ लेते हैं तो थोड़ा सा जस्ता मिल जाएगा अगर वहीं आप lithium ion battery चूज करते हैं तो ये scooter आपको थोड़ा सा महेंगा पर सकता है फोर्थ नमर बात करते हैं ampere magnus की तो ये scooter ampere V48 पर best बनाया गया है ये आपको four color option red, white, black और silver में मिल जाएगा इस scooter में 250 watt का BLDC motor और 60 volt की lead acid battery दी गई है और इसकी ये battery चार्ज होने में 8 to 10 हैं उसकी time लेती है और एक बार चार्ज होने पाई ये scooter 45 to 50 km पर चार्ज का mileage भी देती है इस scooter की top speed 25 के MPS तक है टायर ओबेस की बात करें तो इसके front और rear में 16 इंच का टायर मिलता है जिसके front और rear में drum brake दिया गया है इसके कुछ features की बात करें तो इसमें digital meter मिलता है LED headlight दिया गया है front glove box मिलता है bottle holder दिया गया है luggage back hook दिया गया है और इस पे आपको one years की warranty भी मिलती है इसके कुछ dimensions की बात करें तो इसके length 1880 mm है width 710 mm है height 1190 mm है wheelbase 1450 mm है इस scooter की curve weight 94 kg है इस scooter की payload capacity 140 kg है बात कर लेते इसके price की तो M.P.R. Magnus की दिल्ली एक serum price 45,000 रुपीज तागा है तो फैंस ये थे M.P.R. के ओ सवी scooter जिसके बारे में मैंने पूरी जनकारी इस वीडियो में दे दिया लेकिन फिर भी मन में कोई question है तो आप हमें comment करके पूच सकते है साथ ये स्कूटर में से जो भी आपको पसंद आया हो आप हमें comment करके बता सकते है इस वीडियो में फिला लितना ही उम्मिद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक सेर जरूर कर दे और अगर इस चैनल को अब तक आपने सस्क्राइब ने किया तो प्लीज सस्क्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक कर ले थैंक्यू फैंस थैंक्स पर वाचिंग